हेलो नमस्ते दोस्तों, मैं उस रोज़ मेरे Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आपको हम एक बाहरी जो मैं पेस्ट बनाने जा रही हूँ उससे आप इतना गोरा हो जाएँगे ना कि आपके लोग देखते ही तारीफ़ करने लग जाएँगे। आपको कोई भी महँगी क्रीम व्रीम लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। सिर्फ आप एक बार ये चीज़, ये रेमेडीज़ लगा लीजिए तो उससे आपका कलर इतना गोरा, इतना साफ हो जाएगा, इतना ग्लो मारेगा कि आपको देख करके देखने वाले भी हैरान रह जाएँगे कि आपने ऐसा क्या लगा लिया है। तो दोस्तों वीडियो पूरा एंड तक देखना, स्किप बिल्कुल भी मत कीजिए, नहीं पूरा वीडियो अच्छे से नहीं समझ पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने लिया है कटोरी। तो दोस्तों एक ऐसी जादू ही चीज़ आप समझिए जिससे आपका नेचुरल तरीके से जो कलर है बिल्कुल साफ हो जाएगा और आपके एक बार के लगाने से इतना ज़्यादा चेहरे पे, हाथ पैरों पे ग्लो आएगा कि आपको पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने लिया है कच्चा ठंडा दूध। तो दोस्तों दूध आपको बिल्कुल कच्चा लेना है, दूध को आपको फ्रीजर में रख के बिल्कुल ठंडा करना है, क्योंकि दो, दोस्तों दूध तो सभी के ही घरों में मिल जाता है, क्योंकि हम सभी दूध का यूज करते हैं। तो यहाँ पे मैंने तीन चम्मच दूध के लिए, वो भी ठंडी है, एकदम ठंडा दूध है ये। तो दूध मैंने कटोरी के अंदर डाल दिया है, देख सकते हैं। तो दूध को हम एक बार अच्छे से मिला लेते हैं। तो इस तरीके से दूध को हम मिला लिए हैं, देख सकते हैं। तो दोस्तों ये जो रेमेडीज़ बनने वाली है, ऐसी जादुई रेमेडीज़ होगी ना आपकी स्किन के लिए कि आपको इतने, आप शादी पार्टी में एक बार इसको लगा करके जाएंगे तो आप चमकने लग जाएंगे, ऐसा ऐसा आपके ऊपर निखार आएगा, हाथ पैरों के ऊपर, चेहरे के ऊपर इतना ज़्यादा निखार आ जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसको थोड़ी देर के लिए ही घुमाया है, मिक्स किया है। तो दोस्तों अब इसमें हमें डालना है, दूसरी चीज़ डालना है। दोस्तों वो सभी के घरों में मिल जाती है और ये बहुत ही, जैसे आपको कोई भी ज़्यादा खर्च करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है इस रेमेडी के अंदर, क्योंकि जो रेमेडी बनाने का फिर मतलब ही क्या है, जो आपको बाहर से ज़्यादा महंगी चीज़ें ला के खर्च करें और फिर आप निखार लाएँ। तो यहाँ पे मैंने लिया है नींबू। तो नींबू में दोस्तों ऐसा एसिड पाया जाता है जो कि हमारे स्किन के ऊपर जो मैं रेमेडीज़ बनाने जा रही हूँ जिसमें आप यूज करके लगाएंगे तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। तो इसको देख सकते हैं दूध में फट चुका है जो मैंने नींबू डाला था। तो इन दूध को हम दो भागों में डिवाइड करेंगे। तो आधा दूध तो मैंने एक कटोरी में रखा है, आधा दूध मैंने एक कटोरी में रखा है।
तो मैंने दो भागों में कर लिया है तो एक कटोरी का दूध को हम हटा देते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है चावल का आटा। दोस्तों, चावल का आटा अगर नहीं मिलता है तो आप गेहूँ का आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है थोड़ा सा बेसन। तो दोस्तों, इसकी रेमेडीज़ आपको ऐसी रेमेडीज़ आज तक आपने नहीं लगाई होगी और नहीं यूज आपको इसका जो रिजल्ट मिलने वाला है लास्ट में आप देखना कि बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट मिलने वाला है और ये किसी की भी स्किन के ऊपर सूट कर जाएगा। और दोस्तों, जैसे आपकी उम्र से ही उम्र ज़्यादा हो चुकी है या उम्र से पहले इस चेहरे पे डार्क सर्किल हैं, दाग धब्बे हैं, बहुत ज़्यादा स्किन रूखी रूखी रहती है, ग्लो नहीं करती है, तो उसके लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा चमत्कारी चीज़ है, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी इससे ग्लो आता है चेहरे के ऊपर, बहुत जल्दी साफ़ होती है स्किन। तो यहाँ पे मैंने इन चीज़ को तो मिक्स कर लिया है दोनों चीज़ों को। तो अब हमें क्या करना है, जो मैंने दूध लिया था अलग से, जो फटा हुआ दूध, उसको हम हाथ के ऊपर पहले लगा लेंगे। दोस्तों, इससे होता यह है कि जो हमारे हाथ की गंदगी है पूरी तरीके से साफ़ हो जाएगी इससे। तो आपको दिख रहा, आपको मैं लगा के बताऊंगी। और जो हमारे जो जमी हुई स्किन के ऊपर जो जमा हुआ मैल होता है, कालापन होता है, वो जो कई सालों से हम साफ नहीं हो पाता है, धूप के कारण कालापन आ जाता है, तो वो हाथ का बिल्कुल अच्छे से साफ हो जाता है। तो इसको आपको दोस्तों अच्छी तरीके से मसाज के रूप में आपको लगाना है। और मैंने लगा लिया अच्छी तरीके से और इसको 10 मिनट के लिए रखेंगे। और जो मैंने दूसरा वाला पेस्ट तैयार कर रही हूँ उसमें मैंने एलोवेरा जेल डाला है। एलोवेरा अगर आपके पास में ताज़ा है तो आप ताज़ा भी डाल सकते हैं। तो मैंने देख सकते हैं पाँच मिनट के लिए इसको रखा है। तो इसको सूखने देते हैं। जो मैंने हाथ पे लगाया है उसको हम अच्छे से सुखाएंगे। तो इस पेस्ट को भी मैंने अच्छे से मिला लिया है, देख सकते हैं अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सूख चुका है हाथ हमारा। और आपको देख सकते हैं जो मेरे हाथ की गंदगी थी पूरी तरीके से निकल चुकी है। जो भी हाथ पे मैल था, गंदगी थी, कालापन था, पूरी तरीके से निकल चुका है। तो हाथ एकदम बिल्कुल साफ हो चुका है। तो दोस्तों इसमें इसमें आपको चमक दिख रही होगी कि कौन से हाथ में चमक दिख रही है और कौन सा हाथ बिल्कुल अच्छा दिख रहा है। तो दोस्तों मैंने सिर्फ इसको एक बार ही यूज किया है और ये तो मैंने इसका जो मेल है इसके ऊपर कॉटन के ऊपर लग चुका है। और अब जो मैंने रेमेडीज़ तैयार की है वो रेमेडीज़ लगाएंगे। तो इसको लगाने के बाद में लगाना है तो आपको दोस्तों फेशियल करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको बाहर जाके फेशियल करने की भी कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस रेमेडीज़ को लगाने के बाद में, क्योंकि ये इतनी ज़्यादा चमक, इतनी ज़्यादा इससे ग्लो आएगा चेहरे के ऊपर, इतना ज़्यादा कालापन जो आपके चेहरे पे जो गंदगी होगी पूरी तरीके से साफ हो जाएगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अच्छी तरीके से इस पे हाथ पे लगा लिया है।
तो यहाँ पे देख सकते हैं इस हाथ में इस हाथ में कितना अंतर दिखेगा आपको अभी पता चल जाएगा, क्योंकि मैं एक हाथ पे लगा के आपको बता रही हूँ। और लगाने के बाद में दोस्तों 10 मिनट के लिए हाथ के ऊपर रखना है। तो 10 से कम से कम तो आपको 10 से 5 मिनट के लिए रखना है। यहाँ पे देख सकते हैं अभी ये सूखा है और यहाँ पे मैं आपको इसका रिजल्ट बता दूंगी कि कितना अच्छा देख सकते हैं। हाथ हमारा एकदम क्लीन हो चुका है, बिल्कुल साफ हो चुका है, बहुत ज़्यादा गोरा हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं इसके जो काले धब्बे हैं, काला हाथ दिख रहा है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, thank you.